बिग बॉस की नाम सुनते ही जहन में सिर्फ एक ही शब्द आता है और वह है विवाद वहीं जैसे जैसे वक्त बीटता जा रहा है लोगों ने यह अनुमान लगाना शुरू कर दिया है कि इस सीजन का विजेता कौन होगा बता दे की बिग बॉस को शुरू हुए 37 दिन हो चुके हैं और अब कई लोग इस सीजन में शिल्पा शिंदे प्रियांक शर्मा या फिर विकास गुपता में से किसी एक को ही विजेता के रूप में देख रहे हैं वही हाल ही में एक इंट्रिव्यू में जब यही सवाल प्रियांक की कर्फरेंड दिव्या गुर्वाल से पूछा तो उन्होंने जो जवाब दिया उसे सुनकर कई लोग भी चौँक सकते हैं जी हाँ कई लोग यही सोचेंगे कि दिव्या इस सीजन के विजेता के रूप में प्रियांक को देखना चाहेंगी लेकिन दिव्या के मताबिक तो इस शो को जीतने की काबिलियत सिर्फ एक ही इंसान के पास है और वो कोई और नहीं बलकि विकास गुपता है दिव्या ने कहा मैं इस शो के विजेता के रूप में विकास गुपता को देखती हूँ विकास बहुत इंटेलिजन्ट है और वह इस शो के लिए सबसे पौफेक्ट इंसान है जिस तरह से वह घर के अंदर सिचुएशन को हैंडल कर रहे हैं वो काबिले तारीफ है जहां स्टैंड लेना है वहां स्टैंड ले रहे हैं और जहां चुप रहना है वहां कुछ भी हो जाए वह अपनी जुबान नहीं खोलते एक दर्शक के तौर पर मेरे लिए वही विनर है और अगर बिक बॉस का खिताब उनके नाम होता है तो मुझे काफी खुशी होगी वैसे हमें लगता है कि दिव्या की इस बात से काफी लोग सहमत होंगे क्योंकि शिल्पा के लाख परिशान करने के बाद उन्होंने उप तक नहीं की वैसे आपको क्या लगता है इस सीजन का विनर कौन होगा हमें कमेंच करके बताना मत भूलिए नियूस एक्सप्रेस की रिपोट